गणपति बप्पा आने वाले हैं और ऐसे में modak ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज बनाएंगे गणपति बप्पा का प्रिय भोग modak, mawamodak बनाकर तैयार करेंगे। हेलो दोस्तों, मैं लता पटेल स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल cook with Lata patel में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए बनाते हैं mawamodak. mawamodak बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर चढ़ाएंगे एक मोटे तले की कढ़ाई, क्योंकि हमें मावा बनाना है तो मोटे तले का ही बर्तन यूज़ करेंगे। इसमें हम डालेंगे दूध। हमने एक लीटर दूध लिया है। फुल क्रीम दूध लेना है modak बनाने के लिए, तभी जो मावा है वो ज़्यादा अच्छा बनता है। गाय का या भैंस का कोई भी दूध ले सकते हैं आप, जो भी आपके पास हो। तो अब हमें दूध को उबालना है। दूध में अच्छा उबाल आने देना है क्योंकि हमें इसका मावा बनाना है। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर दूध को उबलने देते हैं। देखिए दूध में अच्छा उबाल आ गया है। इसके ऊपर ये जो मलाई आते जाएगी, हमें इसे इस तरह से खरोंचते जाना है और बस चलाते हुए हमें इसे पकाना है। लगातार चलाते हुए हमें दूध का खोआ बनाकर तैयार करना है, मावा बनाकर तैयार करना है। देखिए दूध को उबालते हुए हमें लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। दूध अपनी क्वांटिटी में आधा हो चुका है। गैस का फ्लेम हाई रखा है और हाई फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए पकाया हमने। तो अब हम इसमें डाल लेंगे चीनी। टेस्ट के हिसाब से जैसा भी आप मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से चीनी डाल लीजिए। वैसे जो mawamodak है वो बहुत ज़्यादा मीठे अच्छे नहीं लगते हैं, तो हमने इसमें चीनी डाल लिया। मिला लेते हैं और अब इसे पकाएंगे। देखिए चीनी डालने के बाद हमने इसे 5-6 मिनट के लिए पकाया है। तो अब हम इसमें डाल लेंगे, ये हमने मिल्क पाउडर लिया है। झटपट से मावा बनकर तैयार हो जाए इसलिए हम इसमें मिल्क पाउडर डाल रहे हैं। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बिना मिल्क पाउडर के भी मावा बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर डालने से जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा और मावा बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए मिल्क पाउडर डालने के बाद हमने इसे 3 से 4 मिनट के लिए पकाया है। तो अब हम इसमें डाल लेंगे इलायची पाउडर, अच्छी सी खुशबू और टेस्ट के लिए मिला लेते हैं और मिलाते हुए फिर से पका लेते हैं इसे। mawamodak बनाना बहुत आसान है, कोई ज़्यादा झंझट नहीं है इसमें, बस थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि हमें दूध को औटाना होता है, इसका मावा बनाना होता है, इसलिए टाइम थोड़ा सा बस दूध औटाते तक ही लगता है, मावा बनाते तक। बाद में तो modak फटाफट से बन जाते हैं। देखिए हमें दूध को पकाते हुए, दूध को सुखाते हुए लगभग 25 से 30 मिनट हो चुके हैं। ये हमारा मावा बनकर तैयार हो चुका है। अभी ये थोड़ा गीला सा लग रहा है, लेकिन हम इसे इसी तरह से अभी कुछ देर के लिए और चलाते हुए पकाएंगे। बहुत ज़्यादा छींटे आते हैं इस तरह से जब ये दूध कम हो जाता है अपनी क्वांटिटी में और लगभग मावा बनने को तैयार हो जाता है, तब इसके छींटे बहुत ज़्यादा आते हैं, इसलिए थोड़ा सा केयरफुली इसे चलाइए। देखिए अभी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, हमारा मावा बनकर तैयार हो चुका है। अभी भी ये थोड़ा सा आपको गीला लग रहा होगा, लेकिन सूखने के बाद ये भुरभुरा सा हो जाएगा, इसलिए अब और ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, नहीं तो ये तली में चिपकने लगेगा।
और इसका कलर भी लाल होने लगेगा और जो मावा है वो जलने लगेगा। इसलिए बस अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल कर ठंडा होने देते हैं लगभग चार से पाँच घंटे के लिए। पाँच से छः घंटे में पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा और ये थोड़ा थिक भी हो जाएगा, गाढ़ा भी हो जाएगा। देखिए हमने इसे पूरी रात के लिए इसी तरह से छोड़ दिया था, हमने इसे इकट्ठा सा कर लिया है। देखिए कितना कड़ा हो गया है। तो बस अब इसके modak बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको इसका कलर थोड़ा सा भी डार्क दिख रहा होगा क्योंकि अभी सुबह का टाइम है। तो बस अब modak बनाकर तैयार कर लेते हैं। modak मोल्ड ले लिया हमने, इस तरह से इसे बंद कर देंगे और इसमें ये जो हमने मावा बनाकर तैयार किया है इसे डाल लेना है। अच्छी तरह से दबाते हुए डालेंगे तभी जो शेप है वो अच्छा आएगा। इस तरह से अंगूठे से दबाते हुए इसमें जितना भी भरावन जा रहा है, जितना भी मावा जा रहा है उसे डाल लेते हैं और इसे दबा लेना है। देखिए अच्छी तरह से हमने इसमें मावा डाल दिया। तो बस अब निकाल लेते हैं। ये हमारा modak बनकर तैयार हो चुका है, mawamodak. देखिए कितना अच्छा modak बनकर तैयार हुआ है। तो बस सारे ही modak इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेते हैं। बहुत ही आसान है, बस मावा बनकर तैयार हो जाए फिर तो modak बनाना चुटकियों का काम होता है। गणपति बप्पा आने वाले हैं और modak तो गणपति बप्पा का प्रिय भोग है। तो इस तरह से mawamodak आप भी बनाकर तैयार करिए गणपति बप्पा के भोग के लिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।